Bollywood ka safar पार्ट वन। चले आपको लेके चलते हैं एक ऐसी सफर पे जो आपको Bollywood की दुनिया के बारे में और ज्यादा समझने में मदद करेगा।
अच्छा जी मैं हारी, चलो मान जाओ। हाल कैसा है जनाब?
और कैसे हुआ इतनी बड़ी इंडस्ट्री का जन्म, तो चलिए जानते हैं। Bollywood शब्द हॉलीवुड से इंस्पायर्ड है, जिसमें बी बॉम्बे से आया है, जो अब मुंबई के रूप में जाना जाता है, जो भारतीय फिल्म जगत का केंद्र भी है। Bollywood की पहली मूवी 3 मई 1913 में बनाई गई थी, जिसका नाम था राजा हरिश्चंद्र। ये एक साइलेंट मूवी थी जिसे डायरेक्ट किया था दादा साहेब फाल्के ने। इसमें कई कलाकारों ने अभिनय किया, जिसमें शामिल थे दामोदर डाबके, अन्ना सालुंके, भालचंद्र फाल्के और गजानन वासुदेव। ये फिल्म राजा हरिश्चंद्र के किस्सों पे आधारित थी, जिसमें डाबके ने मुख्य भूमिका निभाई। रिपोर्ट के अनुसार राजा हरिश्चंद्र एक सप्ताह के लिए हाउसफुल थी। बाद में इसे कोलंबो, लंदन और रंगून में भी स्क्रीन किया गया। दादा साहेब फाल्के द्वारा बनाई गई इस फिल्म को गिरगांव, मुंबई के कोरोनेशन सिनेमा में जनता के लिए स्क्रीन किया गया था। Bollywood 1920 से 1945। शुरुआती 1920 के इस युग के दौरान बनाई गई अधिकांश फिल्में धार्मिक या ऐतिहासिक प्रकृति की थीं। भारतीय महाकाव्यों और पौराणिक साहित्य के किस्सों के फिल्मी संस्करण जैसे कि रामायण और महाभारत इस दशक के दौरान भी पूर्ण तरह से प्रमुख रहे। फिर 1931 में रिलीज हुई फिल्म आलम आरा यह पहली भारतीय मूवी थी जिसमें आवाज़ भी शामिल थी। यह एक सफल मूवी साबित हुई और प्रोडक्शन कंपनियों की संख्या तेजी से बढ़ने लगी। Bollywood में हुआ नई लहर का जन्म।
में दिल के साथ साथ दिमाग से भी काम लेना। अजी हुजूर, मैं वही हूँ।
क्या है आप?
वही जिसका आपको इंतजार है।
मुझे किसी का इंतजार इंतजार नहीं।
यह लगभग 1947 के आसपास इस इंडस्ट्री में महत्वपूर्ण बदलाव हुआ। ऐतिहासिक और पौराणिक कहानियों को अब सामाजिक सुधारवादी फिल्मों ने बदल दिया था, जो धरोहरी सामाजिक प्रथाओं जैसे दहेज प्रथा, बहुविवाह और वेश्यावृत्ति पर अक्सर आलोचनात्मक नजर डालती थी। 1950 के दशक में बीमल रॉय और सत्यजित रे जैसे फिल्म मेकर्स ने निम्न वर्ग के लोगों के जीवन पर केंद्रित होने वाली फिल्मों पर ध्यान केंद्रित किया, जिन्हें तब तक अनदेखा किया जाता था। 1960 के दशक ने भारत ने अपने न्यू वेव का जन्म देखा। माना जाता है 1960 में ही आधुनिक Bollywood का जन्म हुआ। एक्शन और रोमांस जैसे कॉन्सेप्ट में विकास हुआ, जिससे नए फिल्म स्टारों का उदय हुआ। इस दौरान मनोज कुमार, शम्मी कपूर, धर्मेंद्र, आशा पारेख, शर्मिला टैगोर और हेलन जैसे सितारों ने अपना जादू बिखेरा। मनमोहन देसाई 1970 के दशक के एक सफल Bollywood निर्देशक में से एक थे और इंडस्ट्री में बहुत से लोगों द्वारा मसाला फिल्मों के पिता माने जाते हैं।
अपने दृष्टिकोण की रक्षा करते हुए उन्होंने कहा, मैं चाहता हूं कि लोग अपनी दुखों को भूल जाएं। मैं उन्हें एक ऐसे सपने की दुनिया में ले जाना चाहता हूं जहां लोग मनोरंजन की दुनिया में खो जाएं। रोमांस, कॉमेडी और संगीत नंबर्स के इस मिश्रण का मॉडल आज भी Bollywood इंडस्ट्री की अधिकांश फिल्मों द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि अब कहानी, पात्र विकास और नाटकीय तनाव को अधिक ध्यान दिया जाता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। यह आपके लिए तो फ्री है, पर इससे हमारी बहुत मदद हो जाएगी। अगर आपका साथ मिला तो इसका दूसरा पार्ट भी हम जल्द ही लाएंगे।